नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आटा गूंदते समय सिर्फ एक चीज़ मिला दें, करोड़पति बन जाओगे। स्त्रियां जरूर देखें। दोस्तों, जीवन में धन की चाहत किसे नहीं होती। भला कौन नहीं चाहता कि उनके पास धन ना हो। हर कोई व्यक्ति यही चाहता है कि उसके पास खूब पैसा, खूब धन हो, लेकिन उनके किचन में छुपा है करोड़पति होने का राज। जी हाँ दोस्तों, उनके किचन में छुपा है करोड़पति बनने का राज और वो खुद नहीं जानते कि इन छोटी-छोटी चीज़ों से आप माता लक्ष्मी जी को अपने घर में आमंत्रित कर सकते हैं। माता लक्ष्मी धन धान से आपके घर में कोई कमी नहीं छोड़ेंगी। आइए जान लेते हैं करोड़पति बनने के कुछ उपाय। रोटियां आमतौर पर सभी के घरों में बनाई जाती है और रोटियां बनाने के लिए गेहूं का आटा या फिर कोई भी आटा गूंदते हो आप, तो उसमें कुछ ऐसी चीज़ें मिला दें जैसे कि आप सुबह, दोपहर या शाम कभी भी आटा यानी गूंदते होंगे। रोटियां बनाने के लिए आटा गूंदा जाता है और इस आटे को आप गूंदने के पीछे आप बन सकते हैं करोड़पति। इस आटे को गूंदने में करोड़पति बनने के तमाम ट्रिक छुपे हुए हैं, जिन्हें टोटके कहा जाता है, उपाय कहा जाता है, जिनके कारण जीवन में धन आसानी से आपको मिल सकता है। आइए आपको बताते हैं, आटा को आप गेहूं का ही तो गूंदते होंगे और कई लोग ज्वार के या फिर अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग अनाज का आटा यानी कि बनाया जाता है, गेहूं खाया जाता है। तो हमारे भारत में गेहूं को कनक यानी कि सोना कहा जाता है। इसके अंदर बहुत सारे देवी गुण भी छिपे हुए हैं। अगर इनमें आप एक विशेष वस्तु मिला देते हैं तो इससे बनने वाली रोटी तो खास हो ही जाती है। जब आप इस रोटी के आटे में गैस पर या फिर चूल्हे पर इसे पकाएंगे तो इससे जो खुशबू उठेगी वो सकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश करेगी और अपने तरफ माता लक्ष्मी जी को आकर्षित करेगी। माँ लक्ष्मी का आपके घर में आगमन होगा और माता लक्ष्मी जी का आपके घर में, आपके आंगन में आना पसंद करेंगी। आप जब भी अपने घर पे आटे गूंदे तो उसमें एक चुटकी हल्दी जरूर डालें और नमक भी आप डालें। हल्दी माता लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है और उस आटे में आप एक चम्मच दूध भी आप डालें। उस आटे को गूंदते समय आप उसमें अपनी उंगलियों की छाप जरूर छोड़ें। माता लक्ष्मी का प्रतीक मानी जाती है ये उंगलियों के छाप, और अगर आप आटे में अपने घर पे गूंदते हैं तो उसमें एक चुटकी हल्दी ज़रूर डाल दें। आपके घर के स्वास्थ्य की जो सभी समस्याएं हैं ठीक रहेंगी। आपके जीवन में सभी परेशानियां समाप्त हो जाएंगी। आपके पति के जेब में हमेशा पैसा भरा रहेगा। आपके घर में बरकत होनी चालू हो जाएगी। माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। आपके व्यापार, व्यवसाय और नौकरी में बरकत होने लग जाएगी और आप आमदनी के कई स्रोत भी आपको मिलेंगे और जल्द से जल्द आप करोड़पति बन जाएंगे। तो इस उपाय को ज़रूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट में लिखे जय माता दी, जय माँ लक्ष्मी।